Welcome welcome in education news only YouTube channel. Friends, आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2024 के बारे में। फ्रेंड्स, इसकी एग्ज़ाम, इसकी परीक्षा चार फरवरी को हो चुकी है और परीक्षा के बाद में cut off को लेकर डाउट है तो 100 परसेंट आपकी ऐसी cut off जाएगी, इस पर काम करेंगे। साथ ही साथ आपका रिजल्ट कब तक आएगा, क्या cut off बढ़ेगी, इसको लेकर भी बात करेंगे। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर प्रकार की जो अपडेट्स है सरकारी वैकेंसी के रिलेटेड आपको टाइम पे मिले। चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपकी cut off के बारे में। तो देखिए, चार फरवरी को आपकी एग्ज़ाम ऑर्गेनाइज हो चुकी है और आपको पता है कि इसमें सौ परसेंट थे, तीन सौ अंकों का अपना पेपर था, वन बाई थर्ड की नेगेटिव मार्किंग थी और समय था दो घंटा। अटेंडेंस की बात करें तो यहाँ पर देखिए सत्तर से लगाकर पचहत्तर परसेंट के बीच जो है अटेंडेंस रही है, जो कि अच्छी खासी अटेंडेंस है। और एक लाख सैंतालीस हज़ार के करीब यहाँ पर फॉर्म भरे गए थे। इसमें पदों की बात करें तो चार सौ तीस पद है और पेपर के लेवल की बात करें तो यहाँ पर पेपर का लेवल मीडियम लेवल का था, यानी मॉडरेट लेवल का था, इजी टू मॉडरेट लेवल का चल रहा था। तो देखिए cut off बढ़ेगी इतना भी अपन नहीं कह सकते, ठीक है ना। cut off बढ़ेगी इसका कोई ज़्यादा चांसेस नहीं लगता है, क्योंकि मॉडरेट लेवल का पेपर है तो cut off उतनी ही जानी चाहिए जितना जाना चाहिए। हम इसके परिणाम को लेकर भी बात करेंगे कि इसका परिणाम कब तक आएगा, तो प्लीज़ आप वीडियो में पूरा बने रहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, जनरल कैटेगरी का जो cut off है वो यहाँ पर 79 के आसपास जा सकता है इस भर्ती के लिए, क्योंकि आपको पता है पिछली बार की भर्ती के अंदर जनरल का cut off 77 के आसपास गया था, जबकि उसमें वैकेंसी थी बाईस सौ चौपन। तो ओबीसी की मैं बात करूँ तो 77 के आसपास जा सकता है। ईडब्ल्यूएस की मैं बात करूँ तो यहाँ पर 75 के आसपास cut off बन सकता है। एमबीसी के अंदर 74 के आसपास cut off जा सकता है। एसटी में 73 के आसपास और एससी में 71 के आसपास। तो ये है फ्रेंड्स इस बात का या इस बार का ये cut off है। आप प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। सबसे लास्ट में मैं बात करूंगा रिजल्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए, आपका जो रिजल्ट है इसको देखिए, राजस्थान में क्या है कि आचार संहिता लग चुकी है और चुनाव आयोग से अनुमति मांगना कोई छोटी बड़ी बात नहीं है। तो अभी समय लगेगा, ये बात कंफर्म है, क्योंकि और भी सारी वैकेंसी है उसको भी मतलब अनुमति मिलेगी, जैसे जूनियर अकाउंटेंट की हो गई। तो thank you friends.